Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज एक बहुत ही ख़ास वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं और Aapke Partner आपसे खुलकर बात नहीं करते हैं तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज मैं आपके लिए pick a card reading लेकर आई हूँ जिसका टॉपिक है कि Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai, वो आपसे क्या हाइड कर रहे हैं, ये आज हम जानने वाले हैं। पाइल सिलेक्शन के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन है। जिस तरीके से मैं आपको पाइल सेलेक्ट करने के लिए कहूँगी आप प्लीज़ उसी तरीके से पाइल को सेलेक्ट कीजिएगा ताकि एनर्जी आप बहुत अच्छे से समझ पाएँ। तो आज की पाइल सिलेक्शन आपको अपने नाम के फर्स्ट अल्फ़ाबेट से करनी है। आपके पार्टनर का नाम कौन सी पाइल में आता है इससे इस वीडियो का कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड है, अनमैरिड है, डिवोर्स्ड है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में है या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में है, आज की रीडिंग आपके साथ रेजोनेट ज़रूर होगी। तो यहाँ पर ये दो ऑप्शंस हैं आपके लिए। This is pile number one and this is pile number two. तो पाइल नंबर वन में है A C E G I K M O Q S U W Y and pile number two में है B D F H J L P R N D V X Z. तो आइए जानते हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है आपके लिए क्या एनर्जी निकल कर आती है, आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. आइए जानते हैं कि आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. For pile number one people, आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. आइए जानते हैं आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. For pile number one people, आइए जानते हैं आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. यहाँ पर द व्हील का कार्ड है। The next card is page of wands का कार्ड है। The next card over here is death slash या इनफाइनाइट रीबर्थ का कार्ड है। सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है यहाँ पर। The next card is knight of wands का कार्ड है। एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है यहाँ पर। The next card is ace of cups का कार्ड है। The next card over here is king of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। तो जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस के बारे में बताना चाहूँगी। यहाँ पर जो आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस मुझे नज़र आ रहे हैं वो हैं Aries, Leo, Sagittarius, then is Aquarius, Gemini, Libra, then is Scorpio, Cancer, Pisces and बहुत कम यहाँ पर कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है। आइए अब डिटेल में बात करते हैं कि आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. देखिए, आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर बहुत सारे चेंजेस चल रहे हैं, जिन चेंजेस की वजह से वो एक डाइसी सिचुएशन में आकर खड़े हो गए हैं। कुछ ना कुछ उनकी लाइफ में चल ज़रूर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपके पार्टनर उन चेंजेस को लेकर अपनी लाइफ में बिल्कुल भी क्लैरिटी नहीं रखते हैं। आपके पार्टनर अपनी लाइफ को किसी भी तरीके से बैलेंस करने की कोशिश नहीं करते हैं। ये चीज़ें वो आपसे छुपा रहे हैं क्योंकि वो बैलेंस क्रिएट कर पाना उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है, या कहूँ उनकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग तो असंभव है कि वो चीज़ों को बैलेंस नहीं कर सकते हैं। आपके पार्टनर ने आपसे अपनी डायरेक्शन चेंज की है, वो एक नई डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं और ये डायरेक्शनल चेंज उनकी एनर्जीज़ के अंदर क्यों आया है, ये चीज़ आपके पार्टनर आपसे छुपा रहे हैं। ये जो डायरेक्शनल चेंज की बात है, अगर आपके पार्टनर आपके साथ टॉकिंग टर्म्स में है सपोज, तो आपको उनके नेचर में कुछ बदलाव नज़र आ रहे होंगे, वो आपसे कुछ छुपा रहे हैं ऐसा आपको फील हो रहा होगा। और अगर आपके साथ वो टॉकिंग टर्म्स में नहीं है तो ये बातें तो डेफिनेटली वो आपसे नहीं कर रहे हैं कि उन्होंने आपसे अपनी डायरेक्शन कम्प्लीटली चेंज कर ली है। और जिस डायरेक्शन की ओर वो स्टार्टिंग में आपसे झूठ बोलकर बढ़े थे, उस डायरेक्शन में अब उन्हें वैसा कॉन्फिडेंस महसूस नहीं हो रहा है, वैसी स्टेबिलिटी महसूस नहीं हो रही है। ये चीज़ भी वो आपसे छुपा रहे हैं। आपके पार्टनर को जब आप देखते होंगे या आप अपने पार्टनर से जब बात करने की कोशिश करते हैं, उनके रंग ढंग बहुत अलग हैं। आपके पार्टनर आपसे प्यार से बात नहीं करते हैं, आपके पार्टनर अपनी लाइफ को मिस्टीरियस आपके सामने शो कर रहे हैं, उनकी लाइफ के अंदर जो कुछ भी हो रहा है उसे वो हिडन वे से रखने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो आपकी नज़रों में तो गुनहगार साबित होते जा रहे हैं, बट ये चीज़ वो समझ नहीं रहे हैं। और आपके पार्टनर एक ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज़ को गो थ्रू कर रहे हैं। वो ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज़ उनके अंदर क्यों आई हैं वो ये बात खुद नहीं जानते हैं, तो वो आपको क्या बताएंगे, वो आपसे क्या कहेंगे कि वो अपनी लाइफ में ये ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज़ क्यों विटनेस कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो मुझे एनर्जीज़ नज़र आ रही हैं, जो चीज़ें समझ आ रही हैं कि आपके पार्टनर जानबूझकर आपसे कुछ छुपाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, बल्कि यहाँ पर एक एनर्जी ऐसी है जिसकी वजह से आपके पार्टनर खुद भी ये चीज़ नहीं समझ पा रहे हैं कि ये ट्रांसफॉर्मेशन उनके अंदर क्यों आई है। अगर Aapke Partner आपको ऐसे ही छोड़कर चले गए हैं, उन्होंने आपको कोई क्लोजर नहीं दिया है, तो ये चीज़ उन्होंने आपसे छुपाई है कि वो आपसे आगे मूव ऑन करने की क्यों कोशिश कर रहे हैं। Aapke Partner अगर आपसे आज के टाइम पर बातचीत करते हैं तब भी वो मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपको सही टाइम नहीं दे रहे होंगे। Aapke Partner आपको ये बता नहीं रहे हैं कि हालात उनकी लाइफ के अंदर किस तरह के क्रिएट हो रहे हैं, जिसकी वजह से वो अपनी लाइफ के अंदर एक नई डायरेक्शन में बढ़ते हुए अपनी लाइफ को स्टेबल करना चाह रहे हैं। उनकी लाइफ के अंदर किस तरह का इमोशनल टर्मोइल आया है, वो ये चीज़ आपसे शेयर नहीं कर रहे हैं। ठीक है, Aapke Partner हो सकता है कि अपनी ट्रांसफ़र उन्होंने प्लान की हो, उसके बारे में आपको ना कहा हो। हो सकता है कि Aapke Partner ने आपसे दूर जाने के लिए ही अपनी जॉब चेंज कर ली हो, उसके बारे में उन्होंने आपसे नहीं कहा हो। ये एनर्जीज मुझे यहाँ पर नज़र आ रही हैं। Aapke Partner क्या अगर अभी-अभी कोई जगह का परिवर्तन हुआ है या होने वाला है, तो वो चीज़ Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं कि उन्होंने ये चीज़ क्यों की है। ठीक है, यहाँ पर नाइट ऑफ वैंड्स का कार्ड है। Aapke Partner इस रिलेशनशिप के लिए पैशनेट हैं, लेकिन वो अपने पैशन को नहीं फॉलो कर पा रहे हैं। वो इस रिलेशनशिप के बारे में दिल से सोचते हैं, दिमाग से नहीं सोचते हैं। वो चीज़ वो आपसे हाइड कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि अगर आपके सामने अपने जज्बातों को रख दिया जाए तो इसका मतलब ये है कि वो आपकी लाइफ को इंस्टेबिलिटी की ओर ले जाएंगे और ये उनका कोई हक नहीं बनता है। एक जगह वो आपको कमिटमेंट नहीं दे सकते हैं, दूसरी जगह पर वो आपकी लाइफ को अनस्टेबल बना दें, इस चीज़ का उन्हें कोई हक नहीं है। ठीक है, तो Aapke Partner ये चीज़ भी आपसे छुपा रहे हैं। यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। Aapke Partner अपनी लाइफ के अंदर किसी के साथ कोई स्टेबल नई शुरुआत कर रहे हैं और वो नई शुरुआत करना उनके लिए बेहद ज़रूरी है। उनके हालात उन्हें इस चीज़ के लिए मजबूर कर रहे हैं और वो अपनी मजबूरियां ही तो आपसे छुपा रहे हैं। ये जो नया स्टार्ट, ये जो नया स्टेप, ये जो नई कमिटमेंट, ये चीज़ें Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं। Aapke Partner आपको लेकर इमोशनली ड्रेन हो रहे हैं। वो जानते हैं कि उन्होंने आपके साथ इनजस्टिस किया है, वो आपसे चीज़ें छुपा कर भी बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, लेकिन कुछ मैच्योरिटी के साथ उन्हें स्टेप्स लेने पड़ रहे हैं, क्योंकि ये स्टेप्स अगर वो नहीं लेंगे तो उनकी लाइफ अस्त व्यस्त हो जाएगी, उनकी लाइफ के अंदर बहुत ही ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो वो आपको क्लोजर देना ज़रूरी नहीं समझते हैं। उन्हें ऐसा लगता है आप उनसे प्यार करते हैं तो आज नहीं तो कल आप इन चीज़ों को समझ ही जाएंगे कि उन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया।
ठीक है, फीलिंग्स होने के बावजूद भी कई बार मेरे पास जो क्लाइंट्स आते हैं वो ये चीज़ पूछता है, मैम हमारे पार्टनर के अंदर हमें लेके फीलिंग्स हैं भी कि नहीं। अगर Aapke Partner के अंदर आपको लेकर फीलिंग्स ना होती तो वो आपके बारे में सोचते क्यों? यहाँ पर Aapke Partner आपके साथ बिताए हुए लम्हों को भी याद करते हैं, आपके साथ किए हुए वादों को भी याद करते हैं, लेकिन वो अब अपने इमोशंस को आपके सामने व्यक्त नहीं कर सकते हैं। उसका मेन कारण उनकी लाइफ की ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज हैं। ये ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज जो हैं वो Aapke Partner की तरफ से खुद जनरेट नहीं हुई हैं। Aapke Partner का यूं डायरेक्शन को चेंज करना, आपसे दूर जाना, किसी को स्टेबल कमिटमेंट देना, ये उनकी अपनी एनर्जीज नहीं है। इस बात को समझ कर चलिएगा। जो भी आप उनके एक्शन से अपने इस रिश्ते का फैसला करते जाते हैं ना, वहाँ पर आप बहुत बड़ी गलती कर देते हैं। Aapke Partner आपसे ये भी छुपा रहे हैं कि उनके लिए मटीरियलिस्टिक चीज़ें कोई मैटर नहीं करती हैं। वो रहना तो आपके साथ चाहते हैं, आपके साथ अपने इमोशंस को फुलफिल करना चाहते हैं, इमोशनल कंटेंटमेंट की एनर्जीज आपके साथ विटनेस करना चाहते हैं, आपके साथ अपने जज्बातों को खुलकर रखना चाहते हैं, बट वो ये चीज़ें नहीं कर सकते हैं। हाँ, और ये जो नहीं वाला कारण है ना, वो आपसे शेयर नहीं कर रहे हैं, वो यही चीज़ आपसे छुपा रहे हैं। और हर केस के अंदर अलग-अलग रीज़न है इस नहीं के, ठीक है। आपके मल् जो आप लोग हैं अलग-अलग एनर्जीज़ के साथ यहाँ पर जुड़े हैं, अलग-अलग एनर्जीज़ के साथ इस रीडिंग को देख रहे हैं, तो कारण भी अलग-अलग होंगे। लेकिन जो मेजर चीज़ें वो आपसे छुपा रहे हैं वो ये हैं। अगर Aapke Partner आपके साथ इन आउट कर रहे हैं तो ये मत सोचिए कि वो इन आ ही जाएंगे, क्योंकि Aapke Partner अपनी डायरेक्शन चेंज कर चुके हैं। अगर आज के टाइम पर वो हफ्ते के अंदर दो तीन बार इन आउट कर रहे हैं तो आने वाले वक्त में एक दो बार इन आउट करेंगे, फिर वो एक बार इन आउट करेंगे, फिर वो बिल्कुल ही नहीं करेंगे और वो आपकी लाइफ से इजेक्ट हो जाएंगे, बाहर चले जाएंगे। तो ये एनर्जीज यहाँ पर चल रही हैं। उनका प्यार उन्हें वापस आपकी ओर खींचता है। जो वो अपनी वाइब्रेशंस आप तक सेंड करते हैं वो आपका प्यार है जो उन्हें आपके बारे में सोचने के लिए मजबूर करता है। उनकी फीलिंग्स हैं आपके लिए जो वो अकेले में बैठकर एक्सप्रेस करते हैं। तो जो चीज़ें Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं वो ये हैं। सो आइए हम एक और डेक से देखते हैं कि आखिर Aapke Partner आपसे क्या छुपा रहे हैं। आइए जानते हैं कि आखिर Aapke Partner आपसे क्या छुपा रहे हैं। आइए जानते हैं, sorry it was on some another deck. तो आखिर Aapke Partner आपसे क्या छुपा रहे हैं, आइए जानते हैं कि आखिर Aapke Partner आपसे क्या छुपा रहे हैं। आइए जानते हैं कि आखिर Aapke Partner आपसे क्या छुपा रहे हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर ऑल टाइड अप का कार्ड है।
The next card is cornucopia का कार्ड है। The next card over here is blossoming abundance का कार्ड है। The next card is rest and regeneration का कार्ड है। बॉटम ऑफ द डेक पर द थिंकिंग वुमेन का कार्ड है यहाँ पर। आइए अब हम एक और डेक से देखते हैं आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. आइए अब हम इस डेक से देखते हैं आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. आइए जानते हैं इस डेक से आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. तो पहला कार्ड है यहाँ पर कंप्लीशन का कार्ड है। The next card is bitter sweet का कार्ड है। The next card over here is impasse का कार्ड है। विजडम का कार्ड है यहाँ पर and bottom of the deck पर ग्रोथ का कार्ड है। देखिए Aapke Partner आपसे ये छुपा रहे हैं कि उनके जीवन के अंदर वो स्टक है। जो भी स्टक सिचुएशन क्रिएट हुई है उस सिचुएशन को वो आपके साथ डिस्कस नहीं करना चाहते हैं। उसके अलग-अलग कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि आपके पार्टनर को ऐसा लगे कि आप उनके बारे में ये सोचेंगे कि वो बहानेबाजी कर रहे हैं तो शायद इसलिए ना आपको बता रहे हों, लेकिन अपनी लाइफ की जो स्टक एनर्जीज हैं वो आपसे वो छुपाने की कोशिश कर रहे हैं और इन रिजल्ट वो ये आपके सामने साबित करते हैं कि वो अपने जीवन में बहुत ज़्यादा खुश हैं, वो अपने जीवन में स्टेबल हैं, उन्हें आपकी ज़रूरत नहीं है। वो इस तरह की एनर्जीज आपके सामने क्रिएट करने की कोशिश करते हैं ताकि आपको उनकी जो मुसीबत है या जो उनकी मजबूरी है वो बहाना ना लगे। ठीक है, सो जो आपके पार्टनर हैं वो आपसे ये भी छुपा रहे हैं कि उन्होंने एक बार सेल्फिश होकर आपसे अलग होने का डिसीजन लिया है। इस चीज़ को वो फील तो करते हैं लेकिन वो चीज़ वो आपके सामने नहीं रखना चाहते हैं। रिग्रेट है लेकिन वो रिग्रेट की एनर्जीज़ को आपके सामने नहीं रखना चाहते हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि उनके जाने के बाद अगर आपके जीवन के अंदर खुशी आ सकती है या आप अपनी खुशियों की ओर बढ़ सकते हैं तो आपको बढ़ना चाहिए। ठीक है, आपके पार्टनर की जब फीलिंग्स बहुत ज़्यादा आपको लेकर हाई हो जाती हैं तो वो वाइब्रेशंस आती हैं जो आपने करंट फीलिंग्स में देखी होंगी, जो अर्जेंट मैसेजेस में देखी होंगी। जब आपके पार्टनर का दम घुट रहा होता है तब वो वैसी फीलिंग्स निकल कर आती हैं कि एटलीस्ट आप एक बार तो उनकी मदद कीजिए। बट यहाँ पर मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर आपको ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो अपने जीवन में बिल्कुल खुश हैं और आपने भी शायद यही नज़रिया उनको लेकर अपने जीवन में बना लिया है कि आपके पार्टनर अपनी लाइफ के अंदर स्टेबल हैं, उनके जीवन में बहुत ज़्यादा खुशियां हैं। बट सच ये है कि वो आपसे ये बात छुपा रहे हैं कि जिस तरह की खुशियां वो आपके साथ एक्सपीरियंस करते थे उस तरह की खुशियां अब उनके जीवन में नहीं हैं। वो अपने जीवन में बिल्कुल भी स्टेबल नहीं हैं। उनकी जो डिसीजन मेकिंग एबिलिटी है वो ख़त्म हो गई है। आज के टाइम पर आपके पार्टनर की हेल्थ ठीक नहीं है, अपनी हेल्थ की बातें वो आपसे छुपा रहे हैं। उनके माइंड में ये क्लैरिटी क्यों नहीं बन पाती है उस चीज़ को वो आपसे छुपा रहे हैं। बट वो जब वो खुद ही नहीं समझते हैं कि क्लैरिटी क्या क्यों नहीं आ रही है, तो वो आपको क्या बताएंगे, ठीक है। तो वो ये चीज़ें आपसे बेसिकली छुपा रहे हैं। और यहाँ पर द थिंकिंग वुमेन का कार्ड है। आपके पार्टनर को ये बात पता है कि आप उनके बारे में दिन रात सोचते रहते हैं, ठीक है, और आप उनको लेकर कुछ नेगेटिव फीलिंग्स रखते हैं कि आपके पार्टनर ने जो कुछ भी किया अपनी मर्जी से किया, उन्होंने जिस तरह से आपको चीट किया वो अपनी मर्जी से चीट किया। इस चीज़ को सोचकर उन्हें दुख तो होता है, बट वो आपको किसी भी तरीके की कोई क्लैरिफिकेशन नहीं देना चाहते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अगर इसी चीज़ को आप अपना सच बनाकर आगे की ओर मूव करते हैं, अपनी लाइफ के अंदर स्टेबिलिटी लेकर आने की कोशिश करते हैं, तो इसके अंदर बुराई क्या है, ठीक है। सो एक पॉइंट से आपके पार्टनर इस वजह से भी आपसे चीज़ें छुपाते हैं। एंड यहाँ पर कंप्लीशन का कार्ड है। Aapke Partner आपसे ये नहीं कह पा रहे हैं या वो ये आपको नहीं बता रहे हैं कि इस रिश्ते को ख़त्म करने में उनका कोई हाथ नहीं है, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो अगर सही टाइम पर सही डिसीजन बनाते तो ये रिश्ता इस तरह से तो एटलीस्ट ख़त्म ना होता। ये रिश्ता ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, ये बात वो अपने मुंह से आपके सामने नहीं कहना चाहते हैं। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो अपने पार्टनर से सिर्फ क्लोजर ही चाह रहे होंगे, वो क्लोजर आपको नहीं मिल रहा है। आपके पार्टनर आज भी आपकी यादों के बहाव में बहते हैं। आपके पार्टनर को आपकी बहुत याद आती है। आपके पार्टनर आपके साथ बिताए हुए अपने खट्टे मीठे लम्हों को याद करते हैं। ये चीज़ें वो आपके सामने एक्सप्रेस नहीं करते हैं। आपके पार्टनर आपके लिए खुशियां चाहते हैं, वो ये भी चाहते हैं कि आप उनकी लाइफ के अंदर वापस आ जाएं, हालात सही हो जाएं, बट ये चीज़ें वो आपको सामने से आकर नहीं बोलते हैं। वो ये चीज़ें आपसे छुपाते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत समझदार हैं, आप अपने विजडम का इस्तेमाल करके किसी ना किसी दिन सच्चाई तक तो डेफिनेटली पहुंच ही जाएंगे। आपके सामने चीज़ें बहुत क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी कि आपके पार्टनर ने आपके साथ ऐसा क्यों किया, ठीक है। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप में आपके साथ अपनी ग्रोथ तो चाहते हैं, लेकिन वो ग्रोथ की एनर्जीज में तभी एंटर कर सकते हैं ना जब उनकी लाइफ का ये इमोशनल टर्मॉइल ख़त्म होगा, जब वो अपनी लाइफ में ये स्टक सिचुएशन से बाहर निकल पाएंगे, तभी वो एक्सप्रेशन आएगा ना। अदरवाइज तो वो एक्सप्रेशन नहीं आ सकता। वो आपको आके क्या बोलें कि हाँ वो आपके साथ रिलेशनशिप फॉर्म करना चाहते हैं, बट बात ऐसी है कि जो थर्ड पार्टी सिचुएशन उनकी लाइफ के अंदर क्रिएट हुई है, उस थर्ड पार्टी के साथ भी उन्हें अपने रिलेशनशिप को मेंटेन करना पड़ेगा। अगर ऐसा आपके पार्टनर आपसे कह रहे हैं ना, तो ये बात समझ लीजिए कि आपके पार्टनर स्टक हैं, ठीक है। वो उस थर्ड पार्टी के लिए कोई फीलिंग नहीं रखते हैं, वो उस थर्ड पार्टी के लिए कोई इमोशंस नहीं रखते हैं, फिर भी उसके साथ रहने की अगर बात आपके सामने फिर भी कर रहे हैं ना, तो ये बात समझ लीजिए कि आपके पार्टनर किसी स्टक एनर्जीज में है। और अगर आपके पार्टनर आपसे कोई भी बात नहीं कर रहे हैं, नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन में है, तो वो ये सारी चीज़ें आपसे छुपा रहे हैं, ठीक है। सो आइए अब आपके पार्टनर की सोल से कुछ मैसेजेस देखते हैं आपके लिए। आपके पार्टनर की सोल आपसे क्या कहना चाहती है, आइए जानते हैं।
Aapke Partner की सोल से कुछ मैसेजेस आपके लिए, आइए जानते हैं Aapke Partner की सोल आपसे क्या कहना चाहती है। तो पहला मैसेज है यहाँ पर, I am not ready for the commitment right now, things don't favour me. ये चीज़ Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं। कमिटमेंट देना तो चाहते हैं बट चीज़ें उनको फेवर नहीं करती हैं, इस वजह से वो ये कमिटमेंट आपको नहीं दे रहे हैं। मैंने बहुत कोशिश की तुम्हें भुलाने की, बट मैं तुम्हें कभी नहीं भुला पाया। I miss you. Aapke Partner ने बहुत कोशिश की आपको भुलाने की, लेकिन वो आपको कभी भी नहीं भुला पाए। वो आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। ये कोई जेंडर वाइज मैसेज नहीं है। अगर आपकी पार्टनर एक फीमेल है तो वो भी आपसे यही कहना चाहते हैं। और देखते हैं, गुमराह सा हो गया हूँ अपनी ज़िंदगी से। Aapke Partner को ज़िंदगी में कोई राह नज़र नहीं आ रही है, कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है, वो अपनी ज़िंदगी में भटक रहे हैं सिर्फ। I want to kiss you and hug you. Aapke Partner आपके पास आना चाहते हैं, आपको अपनी बाहों में लेना चाहते हैं, आपको किस करना चाहते हैं, आपको सामने बिठाकर अपने दिल के जज्बात कहना चाहते हैं, ठीक है। बट ये चीज़ें वो सामने से नहीं कह रहे हैं, ये चीज़ें वो आपसे छुपा रहे हैं। मैं गुनहगार हूँ तुम्हारे एक एक आंसू का, मुझे माफ़ कर दो। Aapke Partner को रिग्रेट है चीज़ों को लेकर, लेकिन वो ये चीज़ें आपके सामने से आकर आपको नहीं कह रहे हैं। उनकी सोल से ये मैसेज है आपके लिए कि वो गुनाहगार हैं आपके एक एक आंसू के, आप उन्हें माफ़ कर दें, ये वो आपसे चाहते हैं। मैं आज भी तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ, I love you. Aapke Partner आज भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, चाहे आज आप दोनों के बीच में कोई भी हालात हो। I know कि आपको ये चीज़ मानने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होगी और कुछ लोग तो आप में से इतने ज़्यादा स्टबन हैं जो अपने पार्टनर की एनर्जीज़ को देखकर भी अनदेखा कर लेते हैं, because, uh, hurt का जो लेवल होता है वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि अब आप अपने पार्टनर की इन बातों पर यकीन नहीं करते हैं। बट ये जो मैसेजेस निकल कर आते हैं ना, ये जो चीज़ें निकल कर आती हैं, ये आपके लिए बिल्कुल एक्यूरेट निकल कर आती हैं। सो, अगर आप चाहते हैं अपने पार्टनर को एक चांस देना तो आप इन बातों पर विश्वास कर सकते हैं। एंड जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, मैं आपको इतनी चीज़ यहाँ पर ज़रूर कहूँगी, Aapke Partner स्टक हैं, हंड्रेड परसेंट Aapke Partner स्टक हैं। जो इंसान इतनी बातें आपको लेकर फील कर रहा है वो पर्सन आपके सामने से भी तो ये चीज़ें कह सकता है ना, बट हालात उन्हें इजाज़त नहीं दे रहे हैं। वो हालात आपके पार्टनर द्वारा क्रिएट किए गए नहीं हैं, किसी और की एनर्जी है जिसकी वजह से आपको आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक, डोमिनेटिंग किस्म के नज़र आते हैं, ठीक है। आप अगर चाहते हैं कि आपके पार्टनर अपनी एनर्जीज में वापस आ जाएं, जिस तरह से वो आपसे प्यार करते थे वो उसी तरीके से आपसे प्यार करें, तो उसके लिए आपको अपने पार्टनर की ब्लॉकेजेस को समझने की ज़रूरत है एंड अकॉर्डिंगली आप उनके लिए कुछ रेमेडीज़ गो थ्रू कर सकते हैं। आप रेमेडीज़ की जब बात आती है तो थोड़ा सा घबरा जाते हैं कि पता नहीं ये रेमेडीज़ हमें रिजल्ट देंगे कि नहीं। आप कम्युनिटी टैब को विजिट कीजिए मेरे चैनल के, वहाँ पर देखिए कि किस तरह से हीलिंग के रिजल्ट आते हैं, किस तरह से लोगों का रीयूनियन हो रहा है। अगर आप मेरे साथ अपनी रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। सो आई होप जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मेरा एक और चैनल भी है soul mystic tarot, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So now let's see for pile number two, जिन्होंने ये वाली पाइल चूज़ की है। आइए जानते हैं कि Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, आइए जानते हैं Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. For pile number two people, let's see Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. ओके, यहाँ पर टेन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है यहाँ पर। The next card is the Hierophant का कार्ड है। The next card over here is six of cups का कार्ड है। The next card over here is five of swords का कार्ड है।
नाइन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card is three of wands का कार्ड है। जजमेंट का कार्ड है यहाँ पर and bottom of the deck पर द हैंग्ड मैन का कार्ड है। जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, सबसे पहले मैं आपको Aapke Partner के ज़ोडिएक साइंस के बारे में बताना चाहूँगी। यहाँ पर जो Aapke Partner के ज़ोडिएक साइंस मुझे नज़र आ रहे हैं वो हैं Aquarius, Gemini, Libra, then is your Scorpio, Cancer, Pisces, then is Capricorn, Virgo, Taurus and सबसे कम यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस है। ठीक है, वैसे तो आपने अपने नाम के फर्स्ट अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग इस पाइल को सिलेक्ट किया है तो एनर्जी आपके साथ रेजोनेट डेफिनेटली करेगी ही। सो आइए अब हम डिटेल में बात कर लेते हैं कि Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. सबसे पहले तो Aapke Partner अपने जीवन की परिस्थितियां आपसे छुपा रहे हैं। वो जीवन में कहाँ आकर अटके हैं, उनकी लाइफ के अंदर क्या कुछ चीज़ें क्रिएट वो खुद कर चुके हैं, किस तरह की गलत एनर्जीज़ को उन्होंने अपनी लाइफ में खुद welcome किया है, ये चीज़ें वो आपसे छुपा रहे हैं। जिस चीज़ का अगर मैं कहूँ एनलाइटनमेंट की एनर्जी भी उनके अंदर आ चुकी है। वो ये बात समझ गए हैं कि उनके जीवन के अंदर जो ये उलझन क्रिएट हुई है वो कहीं ना कहीं उनके अपनी वजह से हुई है। तो ये चीज़ Aapke Partner आपसे डेफिनेटली यहाँ पर मुझे छुपाते हुए नज़र आ रहे हैं। दिल उनका करता है कि कभी-कभी आपके सामने आकर ये चीज़ें कह दें, एक बार वो आपको बता दें कि उनकी लाइफ के अंदर हो क्या रहा है। लेकिन फिर जब वो अपने आसपास वाली परिस्थितियों के बारे में देखते हैं और ये सोचते हैं कि उसके बाद आप अपने पार्टनर को अगर माफ़ भी कर देंगे तो Aapke Partner आपको कमिटमेंट किस तरह से देंगे, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह की चीज़ें वो आपसे छुपा रहे हैं उसके चलते आपका माफ़ करना इम्पॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर ये चीज़ इम्पॉर्टेंट है कि उनकी लाइफ की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो। ठीक है, सो Aapke Partner इस वजह से आपसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं बिठाते हैं। सो Aapke Partner आपसे ये छुपा रहे हैं क्योंकि उन्होंने इस रिश्ते के बारे में किसी और पर्सन से बात की है, उन्होंने इस रिश्ते पर एडवाइस भी ली है, लेकिन इस रिश्ते में जिस पर्सन ने उन्हें एडवाइस दी है उस पर्सन ने मूव ऑन करने के लिए ही उन्हें कहा है। ये चीज़ वो आपसे छुपा रहे हैं। आपके जो पर्सन है वो आपसे अपनी मैरिज की बात भी छुपा रहे हैं। अगर आपके पर्सन अनमैरिड हैं तो या तो उनकी शादी होने वाली है या उनका रोका हो गया है, ये चीज़ वो आपसे हाइड कर रहे हैं। और अगर आप अपने पार्टनर के साथ बहुत लंबे टाइम से एक रिलेशनशिप में रहे हैं और अचानक से नो कांटेक्ट की स्थिति उत्पन्न हुई है तो इसका मतलब ये है कि Aapke Partner ने किसी और पर्सन को कमिटमेंट दे दी है। अगर आप मैरिड भी हैं तो Aapke Partner ने शायद कोई हिडन मैरिज कर ली है। ठीक है, तो ये एनर्जीज यहाँ पर मुझे नज़र आ रही हैं। ये चीज़ Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं। Aapke Partner ये बात समझ गए हैं कि वो इस थर्ड पार्टी के एक बहुत ही गंदे जाल में फंस गए। इस थर्ड पार्टी को उनके साथ लालच है, इस बात को वो मानते हैं, लेकिन इस बात को वो आपके सामने नहीं कहना चाहते हैं क्योंकि आपको उनके सोच पर, आपको उनकी हर एक बात पर शक होगा, ऐसा आपके पार्टनर को लगता है। आपके पार्टनर आपसे ये छुपा रहे हैं कि जो सेंसिबिलिटी आज उनमें आई है वो सेंसिबिलिटी उनमें पहले से आनी चाहिए थी, ऐसा आपका भी मानना होगा। तो इस वजह से अपनी सेंसिबिलिटी की वजह से वो जो कुछ भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं आज के टाइम पर, जिस चीज़ में जजमेंट बना रहे हैं, वो चीज़ें वो आपसे शेयर नहीं करना चाहते हैं। आपके पार्टनर आपको ये अपने मुंह से नहीं कहना चाहते हैं कि ये रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, ठीक है, बट आपके पार्टनर ने अपनी साइड से इस रिश्ते को ख़त्म हुआ मान लिया है। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप में अब कोई एफर्ट्स नहीं लगाएंगे। बहुत कड़वा है लेकिन सच है कि आपके पार्टनर अब इस रिलेशनशिप के अंदर कोई भी एफर्ट नहीं लगाना चाहते हैं, क्योंकि जिसके साथ उन्होंने मैरिज की है, जिसको उन्होंने कमिटमेंट दी है, अगर अपने हस्बैंड और वाइफ के साथ है आपके पार्टनर, वो उनके साथ आगे बढ़ रहे हैं, वो उनके हालात की मजबूरी है, आपको वो क्लोजर नहीं देंगे। आपको वो ये नहीं बताएंगे कि उनके जीवन के अंदर क्या कुछ हो रहा है। ये मत सोचिए कि आपको इस तरह से दुख देकर वो अपने जीवन में बहुत ज़्यादा खुश हैं। आपके पार्टनर रातों को सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचते हैं, रातों को वो वो पेन को बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस करते हैं जो पेन कहीं ना कहीं उन्होंने आपको दी थी, ठीक है। जब आपको छोड़कर गए आपके पार्टनर, आपको एक पेन की एनर्जीज में, एक सफरिंग की एनर्जीज में आपके पार्टनर ने आपको लाकर खड़ा कर दिया और उन्हें बिल्कुल भी उस टाइम पर अंदाज़ा नहीं था आप किस दौर से गुजर रहे हैं। अब आपके पार्टनर वो सभी पेन, वो सभी सफरिंग अपनी लाइफ के अंदर विटनेस कर रहे हैं। ये चीज़ वो आपसे छुपा रहे हैं क्योंकि उन्हें ये बात पता लग गई है कि जब आप गलत कर्म करते हैं तो उन कर्मों का फल भी मिलता है और आपके पार्टनर को वही कर्मों का फल मिल रहा है। आपके पार्टनर को ये लग रहा है कि उन्होंने अपनी डेस्टिनी में ये दुख खुद लिखे हैं, तो आपके साथ शेयर करने का क्या फ़ायदा है? आपको वो ये क्या कहें कि वो इस थर्ड पार्टी के साथ आगे की ओर बढ़ रहे हैं, बट आप अपने जीवन में आगे मूव ऑन मत कीजिएगा, या आप अपनी लाइफ के अंदर किसी और पार्टनर को एक्सेप्ट मत कीजिएगा, वो आपके साथ भी रिलेशनशिप निभाना चाहते हैं, वो इस थर्ड पार्टी को भी नहीं छोड़ सकते हैं। ऐसी चीज़ें वो आपसे नहीं कह सकते हैं। इस वजह से आपके पार्टनर आपसे कम्युनिकेट नहीं करते हैं, चाहे उनके अंदर इतनी इंटेंस फीलिंग्स क्यों ना हो आपको लेकर, वो आपसे ये चीज़ कम्युनिकेट नहीं करेंगे। किसी इंसान को रास्ता भी तो नजर आना चाहिए ना, वो अपने फ्यूचर को लेकर भयभीत हो जाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अब चलो लाइफ किसी एक ट्रैक पर तो चल रही है, चाहे वो सफ़र कर रहे हैं, कम से कम एक ही ट्रैक पर तो वो चल रहे हैं। आपके वहाँ से इमोशन जागृत कर दें वो, और ऊपर से आपको कमिटमेंट ना दें, आपके साथ बहानेबाजी करते रहें, तो वो अपने और गलत कर्मा क्रिएट कर लेंगे। वो गलत कर्मा वो बिल्कुल भी अब क्रिएट नहीं करना चाहते हैं, इसलिए वो अपने लाइफ का हर एक सच आपसे छुपा कर रखना चाहते हैं। आपको नहीं बताना चाहते हैं कि उनके जीवन के अंदर क्या कुछ हो रहा है।
ठीक है। हाँ, बहुत ज़्यादा लो वाइब्रेशंस में रहते हैं। Aapke Partner को एक फीलिंग ऑफ लॉस हो रही है। Aapke Partner को ऐसा लग रहा है कि उन्होंने कभी भी ये चीज़ नहीं सोची थी कि इस रिश्ते में इस तरह का मोड़ भी आएगा जब आप दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो जाएंगे, एक दूसरे से बात करने से भी डरेंगे। I know ये फियर आपके अंदर नहीं है, आप अपने पार्टनर के साथ खुलकर बात कर सकते हैं, लेकिन Aapke Partner के अंदर तो ये डर है ना। तो यहाँ पर बहुत सारी हिडन चीज़ें हैं, जो आपको चीज़ें सामने से नज़र आ रही हैं वही आपकी लाइफ का सच है, ऐसा नहीं है। मेरे पास जो लोग आते हैं रीडिंग करने, वो ये चीज़ पूछते हैं मुझसे कि मैम ठीक है, सारी मजबूरियां एक साइड की, हमारे पार्टनर को हमारे रिश्ते को लेकर या हमें लेकर कोई फीलिंग्स हैं कि नहीं। उस चीज़ का जवाब यहाँ पर मैं आपको ज़रूर देना चाहूँगी कि Aapke Partner को आपको लेकर बहुत ज़्यादा फीलिंग भी है, Aapke Partner आपसे प्यार भी करते हैं, लेकिन अब एक्सप्रेशन नहीं बचा है, एक्सप्रेस नहीं करेंगे क्योंकि अपने लाइफ का कोई एक ऐसा फैसला वो बनाने के लिए मजबूर हो गए हैं जिस फैसले को वो रिवर्स नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए Aapke Partner अपनी लाइफ में स्टक हैं, क्या कुछ गो थ्रू कर रहे हैं वो आपके साथ शेयर नहीं करना चाहते, वो आपको नहीं बताना चाहते हैं कुछ भी। Aapke Partner आपको बहुत ज़्यादा याद करते हैं, आपके साथ वो अपने जीवन को किस तरह से जीते थे, उनके जीवन के अंदर कितनी प्रॉस्पेरिटी थी, उनकी लाइफ के अंदर कोई लिमिटेशन नहीं थी, आप उन्हें खुलकर जीने का मौका देते थे। ये सारी चीज़ें आपके जो पार्टनर हैं वो याद करते हैं और उन्हें बहुत दुख होता है कि आपके प्यार को उन्होंने अपनी प्रायोरिटी नहीं बनाया। इस वजह से जब वो रातों को रोते हैं या फिर अगर हम उनकी करंट फीलिंग्स चेक करते हैं, उनके अर्जेंट मैसेजेस चेक करते हैं, तो वो आपसे हेल्प मांगते हैं। वो हेल्प इस वजह से मांगते हैं कि वो इस एनर्जी को जीना नहीं चाहते हैं। जो चीज़ आज उनकी मजबूरी बन गई है, इस मजबूरी को वो नहीं जीना चाहते हैं, वो आपके साथ रहना चाहते हैं। बट ना चाहते हुए भी वो ये बात मानने के लिए मजबूर हैं कि ये रिश्ता खत्म हो चुका है और वो ये चीज़ आपको सामने से नहीं कह सकते हैं। अगर वो आपको ये चीज़ कहते भी हैं तो उनकी सिर्फ यही इंटेंशन होगी कि अब जब लाइफ के अंदर कुछ हो ही नहीं सकता तो आपको इस तरह से अटका कर रखने का कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं। आइए अब हम इस डेक से देखते हैं आखिर Aapke Partner आपसे क्या छुपा रहे हैं। आइए जानते हैं Aapke Partner आखिर आपसे क्या छुपा रहे हैं। फॉर पाइल नंबर टू पीपल, आइए जानते हैं आखिर Aapke Partner आपसे क्या छुपा रहे हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर एक्शन का कार्ड है। The next is fourth chakra archangel Raphael का कार्ड है। The next card is door to romance का कार्ड है। The next card over here is happy family का कार्ड है। बॉटम ऑफ द डेक पर फर्स्ट चक्रा आर्केंजल माइकल का कार्ड है।
ओके, सो आइए अब हम इस डेक से देखते हैं आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. आइए जानते हैं for pile number two people, आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. For pile number two people आइए जानते हैं आखिर Aapke Partner Aapse Kya Chhupa Rahe Hai. तो पहला कार्ड है यहाँ पर insecurity. The next card over here is instinct का कार्ड है। The next card is faith का कार्ड है। The next card over here is facade का कार्ड है। And bottom of the deck पर विक्टिम का कार्ड है। देखिए, Aapke Partner आपसे ये छुपा रहे हैं कि वो आपके प्रति एक्शन लेने की कोशिश तो करते रहे हैं, लेकिन उनके एक्शंस का कोई रिजल्ट नहीं निकल कर आया है। आप जो उनको लेकर ये चीज़ सोचते हैं ना कि वो तो इस रिश्ते की ओर बढ़ना ही नहीं चाहते हैं, उन्हें कोई इंटरेस्ट ही नहीं है इस रिलेशनशिप में, उनके लिए ये रिलेशनशिप उनका पास्ट बन चुका है। Aapke Partner इस चीज़ पर आपको कोई क्लैरिफिकेशन नहीं देना चाहते। वो ये बात जानते हैं कि आप उनके बारे में ये सारी चीज़ें सोचते हैं, लेकिन फिर भी Aapke Partner आपको कोई क्लैरिफिकेशन नहीं देना चाहते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अगर वो आपको क्लैरिफिकेशन देंगे भी तो उसका क्या फ़ायदा, आप उनकी बात पर यकीन भी कर लें तो उसका क्या फ़ायदा है। इस रिश्ते में इतनी ज़्यादा दरार आ चुकी है, इतनी ज़्यादा एनर्जी का गैप क्रिएट हो चुका है कि आप उनके हालातों को उनके पर्सपेक्टिव से नहीं देख पाएंगे। तो आपको जो एक्शन उनकी तरफ से नज़र नहीं आता है, उसका सच ये है कि एक्शन का रिजल्ट नहीं आता, एक्शन लिया जाता है। वो चीज़ आपसे छुपा रहे हैं वो। Aapke Partner के दिल में सिर्फ और सिर्फ आप बसते हैं। Aapke Partner के अंदर अगर इमोशंस है तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको लेकर है। उन्होंने अपनी लाइफ का बैलेंस अगर किसी के साथ विटनेस किया है तो वो सिर्फ आप है। आपके बिना उनके जीवन के अंदर बैलेंस की सिचुएशन कभी क्रिएट ही नहीं हो सकती है। उनकी हेल्थ पर किसी तरीके का कोई असर आ रहा है, कुछ नेगेटिव असर है उनकी हेल्थ पर, ये चीज़ वो आपसे हाइड कर रहे हैं, ठीक है। बट जो अपनी फीलिंग्स है ना, उस फीलिंग्स को वो इतना ज़्यादा छुपा नहीं पाते हैं। इस वजह से आपको उनकी तरफ से कुछ वाइब्स महसूस होती हैं, उनके कुछ सपने आते हैं आपको, उसका रीज़न ये है, ठीक है। Aapke Partner अपने दिल के दरवाजे आपके लिए बंद नहीं कर चुके हैं। Aapke Partner आपके लिए आज भी फीलिंग्स रखते हैं। उन्होंने अपने दिल के दरवाजे आपके लिए बंद नहीं किए हैं। Aapke Partner ने बस अपनी फीलिंग्स को अपने तक रख, रखने का डिसीजन बना लिया। Aapke Partner आपके सामने अपने इमोशंस को इस वजह से भी नहीं रख रहे हैं कहीं आपके भी इमोशंस ट्रिगर हो जाएं और फिर आप उनसे अपने इस रिश्ते के लिए कमिटमेंट मांगे, वो कमिटमेंट के लिए तैयार नहीं है। Aapke Partner ये बात जानते हैं कि प्यार का एहसास उन्होंने सिर्फ और सिर्फ आपके साथ किया। इस प्यार से बढ़कर उनकी लाइफ में कोई भी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। अब वो आपकी यादों के सहारे अपने जीवन को बिताएंगे, ये चीज़ का निर्णय उन्होंने बना लिया है। Aapke Partner आपके साथ अपनी एक हैप्पी फैमिली बनाना चाहते हैं और ये सबसे बड़ी बात है जो वो आपसे छुपा रहे हैं। वो आपके साथ वो जो अपनापन फील करते हैं उससे उन्होंने कुछ सपने देखे हैं, वो सपने सजाए हैं उन्होंने, और उन्हें ये बात नज़र आ रही है कि ये सपने साकार नहीं हो सकते हैं, बट ये उनकी एक बहुत बड़ी इच्छा है कि काश ऐसा हो जाए कि उन्हें एक मौका मिले और वो आपके साथ अपनी फैमिली बना सकें। बट इसके ऑपोजिट एक और एनर्जी भी है। Aapke Partner अपनी फैमिली अब किसी और के साथ बनाने जा रहे हैं, ये चीज़ वो आपसे छुपा रहे हैं। ये सबसे बड़ा सच है। इस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा फोकस कीजिए। हर एनर्जी मजाक नहीं होती है, हर गाइडेंस मजाक नहीं होती है। अपनी लाइफ को लेकर अगर आप खुद ही सीरियस नहीं हैं तो दूसरा पर्सन आपकी लाइफ को लेकर क्या सीरियस होगा। यहाँ पर फर्स्ट चक्रा आर्केंजल माइकल का कार्ड है। Aapke Partner ने अपने इमोशंस को, जो इमोशंस आपको लेकर उनके अंदर हैं, उन इमोशंस को ब्लॉक कर लिया है। मतलब ऐसा नहीं है कि फीलिंग्स नहीं है, बट अब वो एक्सप्रेशन खत्म हो गया, वो एक्सप्रेस नहीं करेंगे। वो चाह कर भी वो बताना चाहते हैं आपको बहुत कुछ, क्या हो रहा है, वो किस तरह से आपको लेकर फील करते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा गिल्ट है, उन्होंने आपसे दूर होकर आपके प्यार को और ज़्यादा समझा है, बट वो ऐसा कुछ भी नहीं कहेंगे। तो यहाँ पर बेस चक्रा से ही ब्लॉकेज स्टार्ट हो चुकी है। Aapke Partner इस टाइम पर विक्टिमाइज्ड एनर्जीज में हैं, वो बहुत बुरी तरीके से फंसे हैं, लेकिन वो अपने आप को इस तरह से लाचार अपने मुंह से नहीं साबित करेंगे। वो आपके सामने ये चीज़ नहीं कहेंगे कि पॉलिटिक्स किसी और ने प्ले की, फर्स्ट मैं गया या फर्स्ट मैं गई, तो ये चीज़ Aapke Partner आपको सामने से नहीं कहने वाले हैं। तो अपनी जो विक्टिमाइज्ड एनर्जीज हैं उन्हें Aapke Partner छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। Aapke Partner इनसिक्योर हैं, उन्हें ऐसा लग रहा है कि अगर आप उनके जीवन में नहीं होंगे तो वो अपनी लाइफ को बिताएंगे कैसे, वो आपके बिना जिएंगे कैसे। आपके बिना तो उन्होंने अपनी लाइफ को कभी सपोज किया भी नहीं था। और उन्हें ये भी डर है कि कहीं ऐसा ना हो जिस तरीके से वो बिहेव कर रहे हैं आप सच में अपनी लाइफ में आगे मूव ऑन कर जाएं, आप अपनी खुशियां किसी और में देखनी शुरू कर दें, तो वो कहाँ जाएंगे। वो अपने इमोशंस को बैलेंस नहीं कर पाते हैं। कभी उन्हें ऐसा लगता है कि नहीं, जब वो आपके साथ इंसाफ ही नहीं कर सकते हैं तो आपको भी अपने जीवन में आगे की ओर मूव करना चाहिए। कभी उन्हें ऐसा लगता है कि नहीं नहीं, आपने अगर आगे की ओर मूव कर लिया तो उनकी लाइफ का क्या होगा, वो अपने इमोशंस को फिर तो आपके सामने कभी भी नहीं रख पाएंगे। आज तो इस बात की उम्मीद है कि चलो अगर वो खुद में मूव ऑन करते हैं, लेकिन फिर भी वो आपके सामने कभी ना कभी तो आ सकते हैं। अगर आपकी लाइफ के अंदर ही कोई और पर्सन हुआ तो वो आपकी लाइफ में किस तरह से आएंगे। तो वो अपनी इन इनसिक्योरिटीज़ को भी आपसे छुपा रहे हैं कि वो आपको खोना नहीं चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पर इंस्टिंक्ट का कार्ड है।
Aapke Partner अपनी इंट्यूशन की आवाज़ भी आपसे छुपा रहे हैं। Aapke Partner की इंट्यूशन उन्हें बहुत सारी चीज़ों के लिए गाइडेंस देती है, बट Aapke Partner को ये पता है कि आप उन्हें एक डबल फेसेड पर्सनालिटी मानते हैं और इस वजह से Aapke Partner आपके सामने किसी भी बात को कहने से डरते हैं। यही एक मेजर कारण रहा है जिसकी वजह से Aapke Partner ने कोई क्लियर एक्सप्रेशन आपको नहीं दिया। Aapke Partner को ये यकीन है कि अगर आप दोनों एक दूसरे की डेस्टिनी में लिखे हैं तो आज नहीं तो कल आप दोनों एक दूसरे से ज़रूर मिलेंगे, रास्ते ज़रूर खुलेंगे। वो एक मिरेकल का, वो एक चमत्कार का इंतज़ार कर रहे हैं। तो ये जो फेथ की एनर्जीज है ना, ये आप दोनों के केस में बहुत बड़ी ऑब्स्टेकल रही है। देखिए, ईश्वर पर फेथ रखना सही बात है, कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन फल तो तब मिलता है ना जब मेहनत होती है। मेहनत का फल होता है, फ्री का फल तो कुछ भी नहीं होता। तो यहाँ पर Aapke Partner ने इस रिलेशनशिप को सरेंडर कर दिया है। ये कहीं ना कहीं आप ही की एनर्जीज हैं। आपने भी इस रिलेशनशिप को सरेंडर किया, तब Aapke Partner आपसे हेल्प मांग रहे थे। आज आप अपने पार्टनर से एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो उन्होंने भी इस रिलेशनशिप को सरेंडर कर दिया और वो ये चीज़ आपसे कहना नहीं चाहते हैं कि उन्होंने इस रिलेशनशिप को सरेंडर कर दिया है। उन्हें लगता है कि अगर आप उनके किस्मत में लिखे हैं तो आप उन्हें मिल ही जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर फेकेट का कार्ड है। Aapke Partner को इस बात का एहसास हो गया है कि वो दूसरे की बात में आकर मैनिपुलेट होकर इस रिश्ते को बुरा भला समझकर अपने जीवन में आगे की ओर बढ़े। जब इतना सब कुछ उन्होंने खुद क्रिएट किया है तो वो सामने से आकर आपको क्या कहें। उन्होंने तो बहुत पहले ये बात मान ली थी कि ये रिश्ता बुनियादी तौर से ही गलत है। ठीक है, तो ये गिल्ट की एनर्जीज वो आपसे शेयर नहीं करना चाहते हैं कि उन्होंने ये सब कुछ किया, उन्होंने इस रिश्ते को गलत माना, उन्होंने इस रिश्ते में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया। ये चीज़ें Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं कि अब उन्हें इस बात की रियलाइजेशन हो रही है कि तब उन्हें इस थर्ड पार्टी की बातों में नहीं आना चाहिए था। अगर वो तब इस थर्ड पार्टी की बातों में ना आते तो आज ये सिचुएशंस क्रिएट ना होती। ये चीज़ें Aapke Partner आपसे छुपा रहे हैं। ठीक है, बट हाँ, यहाँ पर Aapke Partner की मैरिज होने वाली है या वो अपने अगर ऑलरेडी मैरिड है तो अपनी मैरिड लाइफ में और आगे की ओर बढ़ रहे हैं। ये एनर्जीज यहाँ पर वो आपसे छुपा रहे हैं, बहुत क्लियर एनर्जीज निकल कर आई हैं। सो आइए Aapke Partner की सोल से कुछ मैसेजेस देखते हैं आपके लिए। Aapke Partner की सोल आपसे क्या कहना चाहती है, आइए जानते हैं। Aapke Partner की सोल से कुछ मैसेजेस आपके लिए। जिंदगी एक पहेली बनकर रह गई है। उनकी लाइफ में चीज़ें क्यों हुई, कैसे हुई, ये चीज़ ही उन्हें समझ नहीं आ रही है। तो ज़िंदगी एक पज़ल है उनके लिए, इस पज़ल को वो नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं। वो थक गए हैं इस रिश्ते से भागते भागते, और ज़्यादा वो अब इस रिश्ते से नहीं भागना चाहते हैं। वो अपनी लाइफ में ही अपने आप को बहुत ज़्यादा थका हुआ महसूस कर रहे हैं। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं किस तरह तुम्हारे सामने आऊँ, मुझे समझ नहीं आता।
Aapke Partner अपनी गलती पर शर्मिंदा हैं। वो किस तरह से सामने आकर आपको ये सारी बातें कहेंगे, उन्हें ये बात समझ नहीं आती है। तुम्हारे बिना ये ज़िंदगी हेल जैसी लगती है। आपके बिना Aapke Partner आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, उन्हें ये ज़िंदगी नर्क जैसी लगती है। ये वक्त हमारी मोहब्बत का इम्तिहान ले रहा है। ये आपकी एनर्जीज हैं। ये जो एनर्जी है ये Aapke Partner आज इस वजह से विटनेस कर रहे हैं क्योंकि यही एनर्जी आपने यूनिवर्स की तरफ से उन तक सेंड की है, ठीक है। तो अब Aapke Partner को भी ऐसा लग रहा है कि ये तो जो टाइम है वो आप दोनों की मोहब्बत का इम्तिहान ले रहा है, तो आज नहीं तो कल वक्त ठीक होगा, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अगर ईश्वर ने लिखा है तो आप दोनों का साथ एक दूसरे के साथ बनेगा, अगर नहीं लिखा है तो वो कुछ नहीं कर सकते हैं। तो आपने गलत एनर्जीज को प्रोजेक्ट किया है अपने पार्टनर की ओर। I promise you from bottom of my heart that I will never break your trust again. Aapke Partner आपसे ये प्रॉमिस करते हैं कि अगर उन्हें एक चांस मिलता है इस रिलेशनशिप में तो वो आपका ट्रस्ट दोबारा कभी नहीं तोड़ेंगे। ये वो हेल्पिंग एनर्जीज हैं जो वो हमेशा आपसे मांगते हैं। ये वो एनर्जी है जिससे ये पता लगता है कि Aapke Partner इस एनर्जी की ओर नहीं बढ़ना चाहते हैं, इस थर्ड पार्टी के साथ अपनी लाइफ को स्पेंड नहीं करना चाहते हैं, वो अपनी लाइफ को स्टेबल बनाना चाहते हैं आपके साथ, ठीक है। तो वो एक मौके की तलाश में है, वो ये मौका आपसे एक्सपेक्ट करते हैं। ये एनर्जीज यहाँ पर निकल कर आई हैं। ये Aapke Partner के सोल से मैसेजेस हैं, ये कोई जेंडर वाइज मैसेज नहीं है। अगर आपकी पार्टनर एक फीमेल है तो वो भी आपसे यही कहना चाहते हैं, ठीक है। तो जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, देखिए आपके पास वक्त बहुत कम है। अगर अभी भी आपको अपने पार्टनर के साथ गिले शिकवे ही हैं तो आप अपने इस रिश्ते को भूल जाइए। अगर आप ये सोचते हैं कि नहीं, मुझे अपने पार्टनर के साथ रीयूनियन गो थ्रू करना है, मुझे अपने पार्टनर को अपनी लाइफ के अंदर वापस लेकर आना है क्योंकि मैं अपने पार्टनर से बहुत प्यार करता हूँ या करती हूँ और मेरे पार्टनर भी कहीं ना कहीं मुझसे प्यार करते हैं, तो आपको अपने पार्टनर की ब्लॉकेजेस को समझने की ज़रूरत है एंड अकॉर्डिंगली आप उनके लिए कुछ रेमेडीज़ गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ अपनी रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। सो आई होप जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है soul mystic tarot, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.